अगर आप भी हो गए हैं मोटापे से परेशान, अपना वजन कम करना चाहते हैं, बहुत सारे उपाय करके देख चुके हैं फिर भी वजन कम नहीं हो रहा है, तो आप सही वीडियो पे आए हैं, क्योंकि आज मैं आपके साथ तीन ऐसी ड्रिंक्स शेयर करने वाली हूँ जिसे आप fat cutter drink, weight loss drink कुछ भी बोल सकते हैं। इन्हें यूज करके मैंने खुद अपना वजन कम किया है। घर पे रह के कोई मैंने जिम ज्वाइन नहीं किया, कोई हैवी एक्सरसाइज नहीं की, बस खाने में थोड़ा सा परहेज किया। क्या-क्या खाया वीडियो में बताऊंगी आगे। और ये साथ में तीनों ड्रिंक्स मैंने बदल बदल कर पी और मैंने अपना कम से कम 11 से 12 किलो वजन कम किया है। ये मेरा पहले का फोटो है, मैं कुछ ऐसी दिखती थी 6 महीने पहले, अब मैं इस तरह से दिखती हूँ। मुझे कोई भी पहचान नहीं पाता है कि मैं वही हूँ जो इतनी मोटी दिखती थी। अगर आप भी मेरी तरह वजन कम करना चाहते हैं घर बैठे, तो आप मेरी वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि मैं इसमें बहुत सारी चीजें आपको समझाने वाली हूँ कैसे आप अपना वजन घर बैठे कम कर सकते हैं। तो ज्यादा बातें ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा, Geetakinnu Recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, मेरा ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो कर दीजिएगा लाइक, दूसरों के साथ शेयर करिएगा ताकि जो लोग भी अपना motapa kam karna चाहते हैं वो इससे अपना वजन कम कर सके। और साथ ही कमेंट करके बताइएगा जरूर कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं और ये वीडियो आप कौन से शहर से देख रहे हैं। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि जैसे ही मेरा कोई वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिल जाए। तीनों ड्रिंक्स बताने से पहले कुछ टिप्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी, जैसे कि मैंने अपनी डाइट में थोड़ा सा परहेज किया, क्या परहेज किया वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो सबसे पहले मैंने जितनी भी वाइट चीजें होती हैं उन्हें अपनी डाइट से निकाल दिया, जैसे कि चीनी, मैदा, सफेद चावल, उसकी जगह आप ब्राउन राइस इस्तेमाल कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पे सफेद नमक को भी अपने खाने से निकाल दिया, आप उसकी जगह काला नमक या फिर सेंधा नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर ये चीजें आप अपने जीवन से निकाल देते हैं, अपनी डाइट से निकाल देते हैं, तो आप बहुत जल्दी अपना वजन कम कर पाएंगे। दूसरा काम मैंने क्या किया, मैंने अपनी डाइट में एक प्रोटीन शेक इंक्लूड किया। जितना भी प्रोटीन आप लेते हैं आप बहुत जल्दी वेट लॉस करते हैं। प्रोटीन लेने का क्या फायदा होता है, प्रोटीन हमें देर तक हमारे पेट को भरा भरा रखता है, जिससे हमें बार बार क्रेविंग्स नहीं होती है, भूख नहीं लगती है। अगर आप सीखना चाहते हैं प्रोटीन शेक घर पे कैसे बना सकते हैं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए बहुत जल्दी वीडियो बना दूंगी। तीसरा, मैंने एक, जो परहेज किया, बाहर के खाने का परहेज किया। मैं ज्यादा बाहर का नहीं खाती हूँ, जो घर में बनता है वही खाती हूँ, कोई स्पेशल मैं खाना नहीं बनाती, जो भी घर में बनता है वही बनाती हूँ। जैसे दाल चावल रोटी सब्जी बना है तो मैं एक रोटी लेती हूँ, उसके साथ दो कटोरी दाल, एक कटोरी सब्जी और काफी सारा सैलड। और सैलड में मेरा फ्रूट्स और वेजिटेबल्स दोनों इंक्लूड होता है। जितने ज्यादा सैलड आप खाएंगे उतनी जल्दी वेट लॉस होगा। साथ ही ये डाइट में परहेज करने के साथ साथ मैंने वॉक किया, मैंने कोई हैवी एक्सरसाइज कुछ नहीं किया, घर पे हल्की फुल्की एक्सरसाइज की, साथ ही वॉक किया, अपने छत पे जाके मैं वॉक करती थी और जितना ज़्यादा आप वॉक करेंगे उतनी जल्दी आपकी कैलोरीज बर्न होगी। तो ये थी कुछ टिप्स छोटी छोटी जो आप अगर फॉलो करते हैं तो आपका वेट लॉस बहुत जल्दी होगा मेरी तरफ। चलिए ड्रिंक सीख लेते हैं।
तो सबसे पहले हम पैन में पानी डालेंगे और ये जो ड्रिंक आज मैं बना रही हूँ ये फीडिंग मदर्स भी पी सकते हैं, यानी कि जो जिन माओ की डिलीवरी हुई है, अपने बच्चे को दूध पिलाती हैं, उनके लिए भी ये ड्रिंक है। तो यहाँ पे आधा चम्मच मैंने अजवाइन मिला दिया है। बहुत ज़्यादा अजवाइन आपको ऐड नहीं करना है क्योंकि गर्म होता है और गर्मी का टाइम चल रहा है। इसमें कुछ तुलसी के पत्ते हम इस तरह से ऐड कर देंगे और इसमें थोड़ी सी चुटकी भर दालचीनी आपको ऐड करनी है। ये सारी चीज़ें कम क्वांटिटी में ऐड करनी है क्योंकि गर्मी का सीज़न है, आपके पेट में गर्मी भी कर सकता है। पर अगर हम गर्म चीज़ नहीं लेंगे तो हमारे पेट की चर्बी मेल्ट नहीं होगी, इसलिए लेना है पर कम क्वांटिटी में लेना है। इसे अच्छे से बॉयल होने देना है। जब ये अच्छे से बॉयल हो जाए, सारे फ्लेवर्स जो है पानी के अंदर आ जाए, गैस को बंद करेंगे और इसे हम छान लेंगे। और इसके अंदर एक चीज़ हम और ऐड करेंगे, तो इस तरह से इसे छान के आपको बिल्कुल भी इसे गरम-गरम नहीं पीना है, इसे गुनगुना पीना है। गुनगुना होने के बाद इसमें हम मिलाएंगे शहद और यहाँ पे जो शहद लेंगे ना, बिना चीनी वाला बढ़िया रॉ हनी आपको लेना है। इसे आप ख़रीदना चाहते हो तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी या फिर इसे ऑनलाइन भी आप परचेज़ कर सकते हैं। तो ये एक चम्मच शहद आपको मिलाना है और आप चाहे तो इसमें नींबू का रस भी मिला सकते हैं। और ये बहुत ही अच्छी फ़ैट कटर ड्रिंक है। इसे रोज़ आपको सुबह खाली पेट लेना है, नाश्ते से एक घंटे पहले। अब दूसरी ड्रिंक तैयार कर लेते हैं। उसके लिए एक गिलास पानी मैंने फिर से डाला है। इसमें डालेंगे दो हरी इलायची इस तरह से कूट के। और ये जो लोग चाय पीने के शौकीन हैं उनके लिए बहुत अच्छी ड्रिंक। अब इसके अंदर हम आधा इंच अदरक का टुकड़ा इस तरह से घिस के डालेंगे। जो अदरक की तासीर होती है वो भी गर्म होती है और पेट की चर्बी को या फिर आपके फैट को मेल्ट करने में ये बहुत ज़्यादा मदद करती है। तो आधा इंच अदरक का टुकड़ा लेना है, इससे ज़्यादा नहीं लेना है। और इसके बाद थोड़ी सी चाय पत्ती हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो ये जो ड्रिंक है उन चाय पीने वालों के लिए बहुत अच्छी है, जिनको बार बार चाय पीने की आदत होती है। चाय से हमारा वेट बहुत ज़्यादा बढ़ता है, तो इस तरह से चाय बनाकर पियेंगे ना तो वेट भी नहीं बढ़ेगा, बल्कि उल्टा वेट लॉस होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे चाय हमारी पक गई है, इसे इस तरह से छान लेंगे गरम गरम। पर इसे आपको बिल्कुल भी गर्म नहीं पीना है क्योंकि गर्मी का टाइम है। अगर सर्दी होती है ना तो सर्दी में तो आप इसे गरम गरम पी सकते हैं बिल्कुल, पर गर्मी में नहीं पीना है। और इसमें हमें वही शहद मिलाना है जो हमने पहले मिलाया था। यहाँ पे रॉ हनी का इस्तेमाल करना है। बहुत लोग क्या करते हैं, जो नॉर्मल शहद आता है चीनी वाला वही मिला देते हैं और उससे फिर उनका वेट और ज़्यादा बढ़ने लगता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, इस तरह का हनी ही आपको लेना है और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसमें आधा नींबू का रस आपको इस तरह से निचोड़ देना है और ये हमारी बहुत ही टेस्टी चाय तैयार हो गई है। इस तरह की लेमन टी मार्केट में भी मिलती है, आप ख़रीद के पीते हैं, इसे घर पर इस तरह से बनाकर पीजिए, आपको टेस्टी भी लगेगी, साथ ही आपका वेट लॉस भी होगा। और इसे भी आपको खाली पेट लेना है और चाय की जगह लेना है, इसे चाय नहीं पीनी है इसको लेने के बाद। अब फिर से एक ड्रिंक सिखा रही हूँ, तीसरी ड्रिंक है ये हमारी। इसके लिए एक गिलास पानी डालेंगे पैन में और इसके अंदर हम डालेंगे आधी टीस्पून हल्दी। बहुत ज़्यादा हल्दी नहीं डालनी है, हल्दी की भी तासीर गर्म होती है, इसलिए हम थोड़ी सी हल्दी यहाँ पे ऐड करेंगे। पर जो हल्दी होती है वो फैट कटर का बहुत ही अच्छा काम करती है, आपके फैट को ना निकालने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। अब अगली चीज़ जो मैं यहाँ पे डाली वो है काली मिर्च का पाउडर। और काली मिर्च की तासीर भी गर्म होती है, इसलिए बिल्कुल चुटकी भर आपको काली मिर्च का पाउडर इसमें डालना है, फ्रेश डालना है, पहले की रखी हुई नहीं डालनी है, नहीं तो वो असर नहीं दिखाएगी। बिल्कुल चुटकी भर आपको काली मिर्च का पाउडर डालना है। तीसरी चीज़ जो हम यहाँ पे डालेंगे वो है दालचीनी का पाउडर, ये भी चुटकी भर डालना है क्योंकि गर्मी का टाइम चल रहा है, सर्दी है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से इसे मिला लेंगे और इसे पाँच मिनट के लिए हमें पकने देना है ताकि जितनी भी चीज़ें डाली उसका फ्लेवर पानी के अंदर। तो यहाँ पे जो हमारे हल्दी वाली चाय है वो रेडी हो गई है, बट इसे भी लेना कैसे है वो मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पे मैंने गैस बंद कर दी है, इसे छान लेंगे और इसे भी आपको गरम-गरम बिल्कुल नहीं लेना है क्योंकि ऑलरेडी गरम तासीर की है, फिर गरम-गरम लेंगे तो ये और ज़्यादा गर्मी करेगा। तो आपको क्या करना है, गुनगुना करने के बाद इसमें थोड़ा सा शहद मिलाना है, पर इसमें आपको नींबू बिल्कुल नहीं मिलाना है। इस तरह से शहद मिलाइए यही वाला, और इसे आपको पीना है। ये सारी ड्रिंक्स आपको सुबह खाली पेट पीनी है और दिन में एक ही बार पीनी है, बार-बार नहीं पीनी है। और इसके एक घंटे बाद ही आपको नाश्ता करना है।
थी हमारी तीन बेहतरीन ड्रिंक्स जिसे आप पी सकते हैं बदल बदल कर, या फिर एक भी आप पी सकते हैं जिससे आपका वेट लॉस बहुत जल्दी होने वाला है। आप इसमें से कौन से ड्रिंक ट्राई करने वाले हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ। Till then good bye.